उस पाइम वो लड़की मुझे कमरे की अंदर आती दिखी बालकनी ना उसने खुल ना दर्वाजा खुला ना कुछ वो अंदर आ रही थी उसके पैर उपर को थे सीर और भाजू नीचे को ऐसे बड़ी भेंकर सी गुराने सी किवा निकाल रही थी दोस्तों आप सभी का सवागत अक्षे वसिष चैनल पर इस चैनल पर मैं अक्षे वसिष आपको ऐसे पैरनोमल इंसिडेंट और एक्टिविटीज के बारे बताता हूँ जो कि हमारे फॉल्लवर और सब्सक्राइब और हमारे साथ शेयर करते हैं इंस्टाग्राम आइडी जीमल आइडी और अब एक ऐसा फोन नमबर जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं तो कभी आपके साथ भी कोई पैरनोमल इंसिडेंट हुआ हो आप उसे रिकॉर्ड करके शेयर कर सकते हमारे वाट्स अप नमबर पे हमारे साथ शेयर करते हैं उन्हें सुनने के बाद कुछ लोगों का हमारे बास मैसेज आते कि अक्षे सार आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं क्योंकि हम उनके रियल इंसिडेंट अपने चैनल के तुरू आपके सामने लेके आ रहें जिनकी वरे से आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलते हैं आपके जो कमेंटस होते हैं वो हमारे लें celebration होते हैं इसलिए कमेंटस को तहिए दिलจए जितना जादा हो सके भरके रखिए जितने जादा हो सके कमेंटस करिए वीडियो को share कीजे आज का जो रियल incident है वो हमें इशिका ने बताये जिनके साथ 2022 में एक ऐसा incident हुआ था ती इशीका सुरू से ही पढ़ाई में बहुत अच्छी है और उन्हें कभी पैरानॉमल के उपर यकीन था ही नहीं लेकिन उनके साथ 2022 में एक ऐसी एक्टिविटी हुई जिसकी वज़े से उनको पैरानॉमल पर यकीन करना पड़ गया बात है उनकी गर्मियों के छुट्टियों की जब इशीका अपनी पढ़ाई में लीन थी और एक दिन उनके पापा उन्हें बताते की एक नाइट पार्टी है जिसमें उनको उनकी मदर के साथ जाना है इशीका के एक भाई भी है जो की होस्टल में रहा करते थे बाहर कॉलेज में दूसरी स्टेट में पढ़ाई किया करते थे इशीका ने बताया कि वो रात थी जब उनके पेरेंट्स को जाना था और इशीका हमेशा ऐसे अकेले रहा करती थी जब उनके पेरेंट्स नाइट पार्टी में जाया करते थे और आप आर्मी की पार्टी के बार में अगर तो वो काफी टाइम तक चलती थी रात के एक दो बजे बहुत मामूली बात है क्योंकि उनके उपर कोई रोग टोग नहीं होता क्योंकि वो अपने कॉम्प्लेक्स के अंदर पार्टी किया करते थे हाला कि अगर आप बाहर पार्टी करेंगे तो रात के दस बजे डीजे बंद करते हैं कि एक साथ चलते हैं पार्टी में टाइम सा निकल जा जाएंगे दोनों बच्चिया साथ में तो वो घर पे रहे जेंगी क्योंकि इशिका ने साफ मना थी उनके रोल मोडल उनके पापा रही हैं तो उन्हें इस चीज़ का कभी डरी नहीं था कि हमारे गर में कुछ गलत हो सकते हैं लेकिन वह रात कहते हैं ना कि जहां पर इंसान ओवर कॉंफिडेंट हो जाता है वह रात उनके ओपर बहुत भारी पढ़ने वाले थी तो इशिगा ने बताया कि रात के दस साड़े दस की बात है मैंने अपने घर को लॉक किया और सामने वाले घर की बैल बजाई तो वहाँ पर मेरी ही हाइट की एक लड़की आई और उसने गेट खोला और मुझे अंदर बुलाया वो लड़की अजीव सी थी जैसे या तो उसे बहुत जादा ठंड लग रही थी या फिर शायद वह अपने अकेले घर में बहुत जादा डर रही थी इशिगा ने वहाँ पर कदम रखा और इस चीज को वह दूसरी लड़की देखकर बहुत जादा खुश हो गई कि आप कोई उसके साथ रहने वाला है इशिगा ने अप लियार आप सो जाते हैं काफी टाइम हो गया है तो सोने से पहले वह अपने पापा को फोन करती है इस लड़की का भी धियान रखूंगी उसके पापा हस्ते हस्ते फोन काटते हैं कि हम आ जाएंगे और जैसी आएंगे तुम्हें बता देंगे बारा बसते हैं जब वो सोने के ले जाते हैं तो इशिगा को कभी किसी के साथ सोने के आदत नी थी वो हमेशा अपने एक सिंगल रूम में अलग से ही रहती थी तो इशिगा जो है उस लड़की के पेरेंट्स के रूम में चली जाती है और वो जो इशिगा के साथ जो लड़की का घर था उनके पेरेंट्स के गमरे में लेट जाती है और शायद इशिका ने बताए कि भाई वो जो सामने वाले लड़की थी वो चाहती थी कि इशिका उस रात उसके साथ सोए लेकिन इशिका ने उस चीज में जादा इंटरस दिखाया नहीं अब रात के एक लड़की बहुत जादा पसीने में और की थी जैसे उसने भूत देख लिया इशिका उससे पूछते है क्या हुआ तो डरी हुई से क्यों लग रही है तो वह जो लड़की थी वह बोलती है कि भैन मेरे साथ चलना प्लीज मेरे कमरे में कोई है मुझे जैसे मेरे कमरे में से कंबल ओड के कैसे सो रही है इशिका उसे पूछते कि एक बात बदढ़ा तू अपने कमरे में तुने एसी बात पापा आ जाएंगे तीन-चार बज़े तक तो थोड़ी देर की बात वा रहा है सो जा रहा हमसे तो इशिका फटा-फट से उठके अपने उसी युनी के पे आपर छोड़ देती है थोड़ी देर में उसकी आख ही लगी थी इशी का कि फिर दुबारा वो लड़की आती है बोलते ही कि प्लीज इशी का तू मेरे साथ चलना मेरे कमर में सो जाना मेरे साथ उस कमरे में मुझे किसी के गुन-गुनाने की आवाज आ रही है इशी का बोलत यहां पर इशिगा ने पहली बार हाइलाइट करा कि अक्षे भाई वहां पर जाने के बाद मुझे सीरेसली बहुत अजीब लगा क्योंकि जिस कमरे में अभी तक ठंड हो रही थी वहां पर पूरे घर में टेंपरेचर बहुत अजीब हो गया था और उस लड़की के कमरे में वह देख क्या इशिगा दुबार की सीरेसली यहां पर कुछ है या नहीं है तो उसका कमरा बहुत जादा ठंड हो ग क्यों हनुमान जी की बहुत बड़ी भक्त थी और जब इशिका उसके घर में गई थी तब भी अपनी पॉकेट में हनुमान चालीसा छोटी वाली जो थी वो लेके गई थी वापिस आते टाइम इशिका जो है अपने उस हनुमान चालीसा को ड्रॉर में नहीं रखती सामने वाले टेबल पर रख देती है तो वहाँ पर एक अच्छा खासा किंग साइज बैट था जिसमें इशिका लेटती है और वो जो लड़की उनके पीछे लेट जाती है यहां से इशिका ने मुझे बोला कि एक्षेसर मुझे नहीं पता था उस रात मैं क्या-क्या चीज़त द कि ऐसले इशिका थैसे इसा उछो यह क向 दिख टश напार मैं उसकुंछ आसा हो जबिए इसका ने देखा उसके पीछे लड़की ठीड़की ति एक दमसे उसने देख कर इशिका को पड़दा आगे carving चल बहुत ज़ादा ठर गई और उसने पीछे मुड़े के देखा तो वो जो दूसरी लड़की थी सामने वाले घर वाली लड़की वो भी उस टाइम पे जगी हुई थी इशिगा ने डर के मारे एक चदर अपने उपर ओड़ ली और उस लड़की को वोला तू भी सोजा चुपचाप अब ये सोने की कोशिशी करते हैं इतने में जो पीछे लड़की लेटी थी उसने इशिगा को हात मारा इशिका इशिका देख वो लड़की आ गई इशिका ने अपनी चदर नीचे की तो उसने देखा वो लड़की सीरियसली एक लड़की चलके अंदर आ रही है वापिस जा रही है दो कदम आ रही है दो कदम वापिस जा रही है तीन कदम आ रही है फिर तीन कदम वापिस जा रही है इशीका इसी इसको देखकर बहुत जादा डर गई थी कि एक entity एक लड़की छोटी से ही कम से कम पाच फिटकी होगी वो लड़की आरिया जारिया आरिया जारिया आरिया जारिया इशिगा ने बोला कि कौन है यह तो वो जो लड़की थी वो बोली कि अभी देखना यह न मुझा रोज परिशान करती है अभी देखना है यह हमारे ब पूरे दस से पंदरा दिन होगे मुझे इसे जहलते हैं यह मेरे को रोज दिख रही है मैं अपने मम्मी पापा को बोलने की कोशिश करती हूं लेकिन मेरी हिम्मत ही नहीं होती इशीगा उस लड़की को बोलती है अनुमान चालिसा गाह मन में और सोजा तो बगल में जो पेरेंट्स थे उन्हें आते आते सुबह टाइम लग गया और वह चार-पांच बजे अपने घर पहुचे तो इशीगा ने अपने पेरेंट्स को यह बताना जरूरी नहीं समझा उस टाइम पर जब वह चार-पांच बजे आये थे तो इशीगा ने उस लड़की को सामने व पापा थे वो इशीगा पे इतना जादा ट्रस्ट करते थे वो फटा फट से एक पंडी जी को फोन करते जो उनके नोन में थे कि पंडी जी अभी अभी आओ मेरी लड़की ने ऐसा कुछ फेस किया है जिसकी वाले से वो बहुत जादा डिस्टर्ब है तो पंडी जी उनके नोन में थे वो आते हैं वहाँ पर एक दो घंटे बाद तो जो इशीगा के पापा थे उसने सामने वालों से इस बार में बात नहीं की थी कि ऐसा कुछ हुआ है जो पंडी जी आते हैं एक दो घंटे बाद वो आती कदम रखते ही बताते थे कि यहाँ पर कुछ गलत है कोई रात इशीगा अपने कमर में सो रही थी और उनके पापा ममी अपने कमर में सो रहे थे उन्हें लग रहा था जो पंडी जी आये थे जिन्नोंने कुछ चीज़े बताई थी उसकी वेज़े से सारी ठीक हो गई बट आज रात इशीगा के साथ ऐसी चीज हुई कि रिकॉर्ड अब जो सामने बालकनी थी उनके कमरे की उदर से वा जाती है जैसे कोई घुरा रहा है इशीगा उठके जाती है बालकनी को देखने के लिए लेप्टन साइड में देखती है बालकनी के ओपर जो छोटा चज़्जा होता है उस पे एक फीमेल उल्टी लटकी हुई थी जिस अब घर में पुजारी कदम रखते हैं जो बहुत जादा सिद्ध पुजारी थे वो कदम रखते ही देखते हैं आगे पीछे बोलते हैं यहाँ पर किसी ने ब्लाक मैजिक करा हुए तो उसके पापा सोचते हैं एक रात मैं इस घर में नहीं था एक रात को क्या ऐसा हो गया जिसके वरे से ब्लाक मैजिक की मतलब बैट की तरफ देखे बोलते बैट के पीछे कैं तो उस kij filtration को जब खुसका आया जाता है तो उसके अंदर से हैरध निकलते है पीछे से और एक हाथ प्रेसलेट निकलते है जो बीड्स का बना हुआ था अब बुजारी बोलते हैं इसे बॉहार ले की आओ अपनी शिश्चे जो होतने हुंने बोलते हैं हाथ मतलगा ना रुमाल से पकड़ों से पकड़के उसरे बहार लाते और रुमाल से पकड़के जब देखते तो जो psat नियुकण बनी हुएते उसमें एक black और red beads थी black और red beads में एक नाम था और और वो नाम जो था, वो सामने वाली लड़की का उस पर बुद्वा के लिखवा था, जैसे कोई ऐसे होता नाम लिख दिया जाता है ब्रेसलेट पे, तो उस लड़की को बुलाया जाते है, कि ये ब्रेसलेट कहां से आया तुम्हार पास, और ये इस घर में क्या कर रहा है, त उन्होंने जब वो सामने वाली लड़की को बुलाया था, तो उसके पेरेंट्स भी साथ में आ गए थे, तो ये सब कुछ जो हो रही थी क्रिया, उसमें जो सामने वाले पेरेंट्स से अपनी बेटी को पूछते, कि बेटे ब्रेसलेट तुझे किस ने दिया, तो उस स्लेट के उपर मारन क्रिया कर रखी थी, सिरफ 10 से 15 दिन के अंदर मारने के लिए ये सारी के सारी क्रिया कर रखी थी, सामने वाले लड़की के उपर, अब सब कुछ पता किया जाता है, तो अब क्या होता है, वो जो पुजारी जी होते हैं, वो इनके घर से उठके, इशिक कि parents और सामने वालों के parents उसी घर में थे जब वो क्रिया की जाती तो सामने वाली जो लड़की थी उसके अंदर कोई आत्मा आती है उसके सरीर में जिससे पूछा जाते हैं कि भाई तु इसके सरीर में क्या कर रही है या तेरे को छोड़ा गया किस ने छोड़ा तो वह आत्मा तो बोलते हैं है सच बोल रही है तो उसा आत्मा से पूछा जाता है और तो सारी बात वो बताती है वो आत्मा बोलती कि ऐसे ऐसे इस लड़की जो सामने वाली लड़की थी इसके उपर बहुत जायदा छोड़ रखी थी कि क्योंकि इसके आगे जाके शादी होनी है तो जो पूरवज थे वो पहली इनके लिए बहुत जादा पैसा जोड़के गए थे और इनकी जो मासी थी इस चीज़ से बहुत जादा चिड़ती थी कि मेरे लड़के के लिए पैसे नहीं दिया वो हैंडिकैपड है तो ये लड़की मर जाएगी तो जो हिस्सा है वो लड़के की तरफ जादा आ जाएगा ये सब सुनने के बाद सारे बहुत जादा परिशान होगे थे कि अब लड़की का क्या होगा तो पुजारी जी बोलते है कोई नी मैं इसको फ्री कर दूँगा तो वो बोलते हैं आत्मा को कि तुझे यहां से जाना होगा तुझे हम मुक्त कर देंगे तो आत्मा खुद बोलती है कि मुझे मुक्त कर दो मुझे बहुत टाइम से इसकी मासी ने बांध रखा अब जब वो गुडिया निकल के आती है तो गुडिया को उनके सामने वाले पेरेंट्स के जो हेड थे उनको दी जाती है और बोलते हैं कि इसे आपको बहुत दूर कहीं पर ऐसी जगा दफना के आना है जो कि इस गुडिया को कभी कोई ढून ना सके उसके बाद फिर वो जो सामने वाली लड़की थी उसको दो से तीन नारियल दिये जाते है लाल कपड़ में बांद के और बोला जाते कि इसे आपको समशान के बाहर रख के आने उनकी मम्मी भी उनके साथ जाने वाले थी और बोला था समशान के बाहर जब आप रख के आओग तो उस लड़की ने बोला कि जो ब्रेसलेट और हेयर मैंड था जब वो इशिगा के बैड के पीछे पड़ गया था उस दिन के बाद उस लड़की के साथ कुछ भी नहीं हो जो सामने वाले पेरेंट्स थे और इशिगा के पेरेंट्स थे उन्होंने पूछा कि मासी ने जब आपको यह ब्रेसलेट दिया था तो आपको क्या बोला था तो वहां पर एक ऐसी पंजाबी निकल के आथी है जिसे इशिगा ने हिंदी में भी ट्रांसलेट करके बता है जो मेरे तो थोड़ा सा समय से परेंथी पंजाबी में पर हिंदी में वो कुछ ऐसी थी कि हम जिन से वो रहें और जिनसे हम नफरत करते हों मर जाएं अब इस recording को आप सुनोगे हमारी वीडियो में उसके बाद मैं आता हूँ वो जान जेड़ी साथ यहां तो इशिगा ने पुझारी जी से पूछा कि वो जो एंटीटी थी वो अंदर भार आ रहे थी उन्होंने इनके उपर हमला क्यों नहीं किया तो पुझारी जी ने एकदम से टेबल के तरफ इशारा कर और बोला जो हनुमान चालीसा वहाँ पर रखी है ना जिस दिन तुमने उस टेबल पर रख दी थी उस हनुमान चालीसा के आगे कभी कोई ब्लैक मैजिक एंटिटी या कोई कितनी भी पावरफल एंटिटी हो वो अपना जोर नहीं चला सकती अब फाइनली मासी का क्या हुआ तो जो स सामने वाले घर में लडकी थी सामने वाले जो पैरेंटस से उन्होंने मासी से अपना बिल्कुल टचमें नहीं तो दोस्तों आपने सुना होगा इससे यह पता चलता है कि नफरत का ओदा है अ और हम कल्यूग में हैं तो वो कुछ ऐसा कर देगा हमारे साथ कि हमारे सामने वालों को लगेगा ये तो ऐसी मिर्तिय उमर गया इसकी शायद तारीक आ गई थी moral of the story conclusion अगर आप किसी भी उमर में हैं चाए आपके बच्चे हैं चाए आप खुद बड़े हो चुगे हो किसी का दिया मतलो पेरेंट्स के लिए सबसे बड़ी अड़वाईज है बच्चे आपके हैं ये इनका ध्यान रखना सीखो अगर इनकी बॉड़ी पे कोई चीज नहीं दिख रही है या लाया गया है आपके हाथ में आपकी सिक्यूर्टी होती है आपके बच्चे आपके हाथ में आपका कुल आपका परिवार आपका वंश आपके हाथ में है लेकिन जब कोई चीज आपको दी चाती है तो कोई अपना ही होता है उस चीज के पीछे तो थोड़ा सा ध्यान र यह एक लाग अभी हमने क्रॉस कि अभी हमें मिलियन तक जाना है इंस्टाग्राम को भी इसी तरीके से प्यार दीजिए अगर आपको लगते हैं आपके साथ कोई पैरानोमल इंसिडेंट हुआ और नई वीडियो आने तक स्टे ट्यून विद चैनल उन्होंने जादा प्रॉप्टी जादा पैसे इस लड़की के नाम कर रखे थे उनकी उसके मासी को था कि मुझे मिलने चाहिए मेरे मेरे बेटे दलाज होएगा मतलब सान चाहिए तो कुडीनों दे रख्या लड़की पैसे लड़की को क्या करने तो इसलिए उन्होंने किया था ये